दोस्तो जीवन में पानी कम है तो आप सभी को मालूम है पर अभी जीवन का सबसे बड़ा सवाल हो गया कि पानी पीए तो कितना कोई कहता है डेड़ लिटर जरूरी है कोई कहता है दो ढाई लिटर और कई लोग तो तीन साड़े तिल लिटर की भी सला देने लगते हैं तो आईए जानते हैं कि पानी कितना पीना चाहिए पानी कितना पीना चाहिए ये तीन मुख्य बातों पर निर्वर करता है पहला तो है सीजन अर्थात मौसम गर्मी का अगर मौसम होगा तो हमें पानी की प्यास जादा लगती है तो नैचरली पानी जादा पीना पड़ता है वहीं अगर ठंड का मौसम होगा या बारिश का मौसम होगा तो हमें प्यास कम लगती है तो पानी कम पीना पड़ता है दूसरा जो important point होता है वो है हमारे काम का तरीका और हमारे काम की जगे अगर हम काम बाहर करते हैं दूप में बहुत ज़्यादा गूमते हैं पसीना बहुत ज़्यादा आता है तो पानी ज़्यादा पीना पड़ता है वहीं अगर हम किसी building के अंदर काम करते हैं धूप से बहुत ज़्यादा नाता नहीं आता है पसीना नहीं आ रहा है तो हमें पानी की प्यास कम लगती है पर उसमें आजकल गडबड क्या हो गई है कि हम जब किसी building के अंदर काम करते हैं कई बार हमारे ओफिसेस जो है वातानु कुलित होते हैं अर्थात एसी होता है तो हमें लगता है कि बहुत ठंडा है पर उस वक्त हमारे शरीर से जो मौईस्चर है वह बहार जाता है तो ड्राइनेस बढ़ जाती है पर लोग इस वक्त पानी पीने का ख्याल रखते नहीं क्यो अर्थात प्रकृती तो प्रकृती के हिसाब से आईरवेद कहता है कि प्यास कैसी होनी चाहिए अगर किसी की वात प्रकृती हो तो उस इंसान का गलाब बार बार सुकता है उसे एक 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 करके घुट घुट पानी बार बार पीते रहना पड़ता है वहीं अगर पित्त प् कई बार हमें लगता है ने किसी इंसान को देखकर क्या अरे यह तो कभी पानी पीता ही नहीं इसे प्यास नहीं लगती है तो उसका कारण शायद उसकी कफ़ प्रकृती में चुपा हो सकता है पर फिर भी बीयल डिसाइट कैसे करें की पानी कितना पीए ़ोलिटर दीलिटर तो देखिये में कब से कह जा रही हूं 50 प्यास प्यास हमें निसर्ग ने चरिर के अंदर एक मॉनिटर दिया हुआ जिसे हम लोग कहते हैं प्यास, तो प्यास लगेगी तो पानी पीना है, प्यास नहीं लगेगी तो पानी नहीं पीना है, प्यास नहीं लगी होगी तो भी आपने प्यानी पिया तो गड़बर हो सकती है, पर प्यास लगी हो और आपने उसे ध्यान नहीं दिया और पानी नहीं पिया तो भी गड़बर हो सकती है तो याद रखिए पानी गिनना नहीं है प्यास लगी तो पानी पीना है और प्यास ना लगे तो पानी नहीं पीना है दोस्तो अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए आज के वीडियो से जुड़ा अगर कोई सवाल आपके मन में है या कोई नया सवाल है जिसका आप जवाब जानना चाहते हैं तो कॉमेंट्स में ज़रूर लिखिए हम जल से जल आपके उस सवाल का जवाब देने की कोशिश करेंगे तब तक के लिए नमस्ते